हेलो दोस्तों, नमस्ते। myuniverse tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज दोपहर आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए, उनका मूड कैसा है, उनकी ट्रू इंटेंशन क्या है और नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। तो डियर, यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन हो चुकी है और जिनकी नहीं भी हुई है, बाबू सिर्फ और सिर्फ आप प्रेयर करें, प्रार्थना करें, मैनिफेस्टेशन जरूर करें, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स की रीयूनियन हुई है, तो बहुत सारी ढेर ढेर सारी शुभकामनाएँ। <clears throat> तो चलिए आज देखती हूँ आपके पार्टनर की दोपहर की एनर्जी क्या है। जिनकी जिनकी कॉल मैसेज या फिर रीयूनियन हुई है, कमेंट में ज़रूर लिखेंगे। चलिए देखती हूँ आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। <clears throat> एंजल्स प्लीज गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। लेकिन इस वक्त आइसक्रीम ना खाएँ, ठीक है व्यूअर्स जी, आप लोग को मैं कह रही हूँ आइसक्रीम खाने से काम बिगड़ जाते हैं। इस वक्त देखो फिर से मौसम चेंज हो रहा है, कभी भी बारिश हो सकती है, मतलब समझ में नहीं आ रहा है मौसम कितना रंग बदल रहा है। इसी वक्त तो इंसान की परख होती है। पेड़ पौधे में भी आप देख सकते हो <clears throat> हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो इस वक्त बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर के लाइफ में भी कुछ चेंजेस आ रहे हैं, उनके दिल और दिमाग में, आपके लाइफ में भी। देखिए मौसम भी कहीं ना कहीं बहुत इम्पॉर्टेंट है। नेचर हो, सिग्नेचर हो, हर इंसान की जो सोच होती है ये नेचर पे भी देखा जा सकता है और ये प्रभाव भी पड़ता है, है ना। दिल है दीवाना, दिल किसी से एंजल्स प्लीज गाइड करें आज दोपहर की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के, पार्टनर्स की। एंजल्स प्लीज गाइड करें। अवेयरनेस, स्लोइंग डाउन। अच्छा जी, द आउटसाइडर।
कंप्लीशन मेरी दुनिया जहान में। कुछ व्यूअर्स आपको आपके पार्टनर से कुछ तो गुड न्यूज़ मिलने वाला या मिल चुका है। कुछ व्यूअर्स यहाँ पे फ्रूट आपको आपके कर्मों का मिलने वाला है, हार्डवर्क का मिलने वाला है, ठीक है। ओ my God, कुछ व्यूअर्स देख लीजिए, पॉलिटिक्स एंड फाइटिंग देख लीजिए, आइसोलेशन। यहाँ पे मैं कुछ व्यूअर्स आपको गाइड करना चाहूँगी, कुछ व्यूअर्स आपको अवेयर रहना, क्योंकि अवेयरनेस की एनर्जी है, फाइटिंग से बचना है। मैंने हर वीडियो में जब आता है मैं आपको हमेशा गाइड कर देती हूँ, ठीक है। अवेयरनेस की एनर्जी है। बॉटम द डेक से फाइटिंग की एनर्जी है, पॉलिटिक्स एंड आइसोलेशन। देख लो आप कार्ड। हम्म, तो कुछ व्यूअर्स जी आपके पार्टनर का जो वाइब्रेशन है, खैर मैं आगे और कार्ड पर देख लेती हूँ। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें। आवाज़ बाहर से आ रही है, मजदूर सारे काम कर रहे हैं, उसे इग्नोर करेंगे। देखिए क्या करें, मजदूर लोग की आवाज़ इतनी तेज होती है कि कुछ कहा नहीं जा सकता। और देखिए आवाज़ तेज होती है तो काम भी बहुत मेहनत का करते हैं, ठीक है, हार्ड वर्क करते हैं, मेहनत करते हैं, बहुत तेज़ आवाज़ है, सारा काम विंडो के पास में ही हो रहा है बाबू, मैं क्या करूं, इग्नोर कीजिएगा, बहुत सारे मजदूर हैं, लेबर्स, क्या किया जाए। मैं इस कार्ड को लूँ लेती हूँ, नाइन ऑफ पेंटिकल्स। देखो बाबू, यहाँ पे कुछ ना आप लोग में गलत फहमियाँ भी हो रही है, जिस वजह से यहाँ कोई है जो एक पर बहुत ज़्यादा शक कर रहा है, हम्म, क्योंकि कलेक्टिव रीडिंग होती है, सारे साइन के लोग हो हैं, लेकिन यहाँ जो एनर्जी आपसे रेजोनेट होती है उतना ही लेना है। और मैंने अगले 24 घंटे के लिए मैंने माई रे ओ पी सिक्सटी नाइन पे मैंने हर साइन वाले के लिए एयर, फायर, वाटर सब साइन पे मैंने वीडियो शॉर्ट शॉर्ट डाल दिया है। आज मॉर्निंग की वीडियो के जगह मैंने वही वीडियो डाला है, आपके पार्टनर की एनर्जी अगले 24 घंटे, तो थोड़ा सा देख लीजिएगा। कुछ व्यूअर्स मैं पहले आप लोगों को गाइड करना चाहूँगी, क्योंकि अभी इस वक्त आपके पार्टनर अपने थोड़ा सा एटीट्यूड में है, पैसे की गर्मी है, गर्मी होती है ना भैया, शायद तुम मेरे लायक नहीं। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपको अपने से नीचे भी देखते हैं। Slowing down and king of pentacles, the chariot. तो थोड़ा सा मेरे व्यूअर्स जी कुछ लोग को बचना भी है। थ्री ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपको कोई वर्क प्लेस पे आपको लाइक करते हैं, कोई आपको पसंद करते हैं, कोई आपको ऑफर करना चाह रहा है या चाह रही है, ठीक है।
Page of wands. देखिए पैशनेट एनर्जी भी है, ट्रैवल भी है, रीयूनियन भी है, द हर्मिट है, three of wands, what अंतरिक्ष से है, कॉल मैसेज भी आया हो, लेकिन two of pentacles, eight of swords, the fool. तो पहले मैं कुछ व्यूअर्स आपको मैं पहले गाइड कर देती हूँ, पहले साइन बता देती हूँ। Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo and Sagittarius की एनर्जी स्ट्रांग है, ठीक है। Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Leo and Sagittarius, Libra, Aquarius, Gemini, ये यहाँ पे साइन दिख रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप सारे साइन के लोग देख सकते हो क्योंकि यहाँ पे इम्पोर्टेंट एनर्जी होती है, ठीक है। देखिए यहाँ पे मुझे लग रहा है कि कुछ व्यूअर्स आपको बिल्कुल मन नहीं लग रहा, कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आपको बिल्कुल दिल नहीं लग रहा, जबकि जबकि आपके पास किसी चीज़ की कमी ना हो। हो सकता है कि इस वक्त किसी प्रकार का आपका भी हेल्थ इशू चल रहा हो, किसी तरह का स्ट्रेस हो, हेल्थ इशू हो, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आप खुश तो नहीं दिखाई दे रहे हो, लेकिन एक एनर्जी है कि आप कहीं ना कहीं कुछ करना चाह रहे हो, कुछ बदलने की, कुछ चेंजेस लाने की कोशिश कर रहे हो, या आप नेचर से कनेक्ट होना चाहते हो, या फिर आपके आसपास कुछ मौसम चेंज हो रहा है, आप आसमान में देख रहे हो, नेचर से कनेक्ट हो रहे हो, कहीं ना कहीं बहुत यूनिक यूनिक यहाँ पे पक्षियों को आप देख रहे हो, उनको भी अट्रैक्ट कर रहे हो, या उनकी सेवा कर रहे हो, या फिर उनसे कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो, या बातचीत कर रहे हो। तो कुछ व्यूअर्स आपका दिल नहीं लग रहा, लेकिन खुद पर काम करना चाह रहे हो, खुद को बदलना चाह रहे हो, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आपका दिल और दिमाग कहीं ना कहीं एक खालीपन, एक सूनापन है, लेकिन आपके आसपास बहुत अच्छी वाइब्रेशन है, लेकिन आप उस चीज को नहीं देख पा रहे हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे खुद को बदलना चाहते हो, ठीक है, नेचर से कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हो, अपने करियर पर भी फोकस कर रहे हो। कुछ ना कुछ आप अपने हेल्थ को लेकर और एनर्जी को लेकर कुछ लाइफ में चेंजेस लाना चाहते हो। हो सकता है कि कुछ व्यूअर्स यहाँ आप नेचर के करीब भी रहते हो, जहाँ से आपके घर से विंडो से या आसपास अच्छे से नेचर दिखाई देते हो, ऊंचे ऊंचे पहाड़ हो, मतलब हिल स्टेशन की वाइब्रेशन कुछ लोगों की एनर्जी ऐसी है। अगर कुछ लोग की ऐसी एनर्जी नहीं है तो हो सकता है कि आपके लाइफ में वो चीज़ ढूंढ रहे हो लेकिन वो चीज़ आपको नहीं मिल रहा। लेकिन इम्पॉर्टेंट आपका करियर भी है, फाइनेंस भी है, हेल्थ भी है <clears throat> और लाइफ में एक चेंजेस भी है। तो आप यहाँ पे ये सोच रहे हो, एक ट्रांसफॉर्मेशन अपने अंदर करने की सोच रहे हो, क्योंकि डेथ की एनर्जी है। ठीक है, <clears throat> खुल कर आप नहीं जी पा रहे हो। कुछ व्यूअर्स मैं ऐसी वाइब्रेशन देख रही हूँ, लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आप अपने लिए अब लॉयल होना चाह रहे हो, मतलब अपने लिए भी आप पैशनेट होना चाह रहे हो, मतलब खुद के लिए भी आप जीना चाह रहे हो, खुद के लिए कुछ एक्शन लेना चाह रहे हो। ठीक है, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स या आप किसी रिलेशनशिप में स्टक हो, या आप कहीं कोई ऐसे रिलेशनशिप में या सिचुएशन में आप परेशान हो जहां से आप निकलना चाहते हो। आपको बिल्कुल कंप्लीशन, शांति और पीस नहीं। आप अपने काउंटर पार्ट को ढूंढ रहे हो और आपको पता भी नहीं चला कि आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। जैसे लग रहा है आपके अंदर ही कुछ कमी सी है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे ऐसी भी एनर्जी है कि कोई है जो आपको बेहद पसंद करते हैं, जो कि वर्क प्लेस पे हो सकते हैं या सोशल मीडिया पे हो सकते हैं। ठीक है, या हो सकते हैं कि वहीं पे आपके पार्टनर भी हों। तो यहाँ पे कंप्लीशन चाह रहे हैं, न्यू बिगनिंग चाह रहे हैं, आपको प्यार ऑफर करना चाह रहे हैं, क्योंकि ये पर्सन जो भी हैं आपके पार्टनर भी हो सकते हैं या आपके वर्क प्लेस पे भी कोई हो सकता है। ये पर्सन आपके लिए काफी पैशनेट फील कर रहे हैं। ठीक है, देखिए कभी-कभी ऐसा भी लग रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स के पार्टनर ना थोड़ा सा गुस्से में भी हैं और आपके बारे में काफी सोच रहे हैं। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके लाइफ में मैरिज और कमिटमेंट से रिलेटेड स्लो हैं, स्लोइंग डाउन। और आप देख लीजिए king of pentacles, four of wands. अगर कमिटमेंट की बात रही, रीयूनियन की बात रही, तो बाबू यहाँ पे आपके पार्टनर पहले अपने करियर को देख रहे हैं। ठीक है, अपनी फाइनेंस को देख रहे हैं। सबसे ज्यादा पहले इंपॉर्टेंट क्या है आप उनके लिए करियर और फाइनेंस, क्योंकि ये मैस्कुलाइन एनर्जी में है, तो ये प्रैक्टिकल सोचेंगे और सोच समझ कर डिसीजन लेंगे, लेकिन लेंगे थोड़ा स्लो लेंगे।
लेकिन इस वक्त ये पर्सन अपनी एनर्जी को हिल करना चाहते हैं और आपसे बहुत सारा प्यार पाना चाहते हैं। कंप्लीशन द हर्मिट की एनर्जी है, द ये चैरियट की एनर्जी है और यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो देखिए यहाँ पे आपके पार्टनर एक न्यू बिगनिंग तो चाह रहे, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स थोड़ा आपको सावधान रहना है, ठीक है, क्योंकि अगर आपके अंदर या उनके अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है तो यहाँ पे बैलेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नहीं तो ये एक ट्रांसफॉर्मेशन के वजह से कहीं ना कहीं चेंजेस जैसे आ रहे हैं, तो आपको खुद को भी समझना है चेंजेस क्यों आ रहे हैं, ठीक है। बस आप अपने मन में गलतफहमी ना पालें कि आपके साथ गलत हो रहा है, आपको पॉजिटिव सोचना है। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि बार बार ये बंदा या बंदी आती है, मेरे से टाइम पास करता है, करती है, फाइनेंशियली सपोर्ट लेता है, लेती है, एनर्जी लेता है और चला जाता है और चली जाती है, क्योंकि क्या होता है, क्योंकि आप बहुत ही इमोशनल नेचर के इंसान हो, ठीक है, आप बहुत इनोसेंट हो, नेचर आपका देने वाला है। चाहे हो सकता है हर इंसान में ईगो भी होगा, स्वाभिमानी अभिमानी सब हो सकते हैं, लेकिन आपके पार्टनर की एनर्जी से देखा जाए तो आप कहीं ना कहीं बहुत इमोशनल नेचर वाले हो, अनकंडीशनल लव देने वाले हो, लेकिन बार बार आपके साथ गलत होना, फाइट करना, या कभी-कभी आपको लगता है कि जैसे मैं टाइम पास हूँ, मुझे कमिटमेंट क्यों नहीं मिल रहा, मुझे डिसीजन क्यों नहीं दे रहे, तो कुछ व्यूअर्स आप बार बार ऐसा फील करते हो, सोचते भी हो, लेकिन उन्हें भी लगता है कि हमेशा हमेशा ही आप उन्हें गलत समझते हो। क्यों? क्योंकि कभी-कभी उन्हें भी लग रहा है कि अब आप उन्हें वो भाव नहीं दे रहे हो, ठीक है, और गुस्से में आकर या आपको ब्लॉक कर देते हैं या बातचीत बंद कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, वो हमेशा आपके बारे में सोचते हैं, क्योंकि अग्रेसिव इंसान है ये। देखिए आप देख लो, ये कार्ड देख लो, अग्रेसिव इंसान है ये। आप इनको कुछ बोल दोगे तो ये भी आपको कुछ सुना देंगे, या आपको एटीट्यूड दिखाएंगे, या आपको ब्लॉक कर देंगे, या खुद को कंट्रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स, यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आप अपने सेल्फ हीलिंग पर काम कर रहे हो, ठीक है। लेकिन इस पर्सन को शायद ये लग रहा है कि आपको मनाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है इन्हें, लेकिन एक चीज है उनमें कि आपके लिए प्यार, इमोशंस और अट्रैक्शन भी, पैशनेट एनर्जी और अट्रैक्शन भी महसूस कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, एक चीज है कि उन्हें मनाना मुश्किल है, लेकिन इनके अंदर भी एक कमी सी है जो खुद को कहीं ना कहीं पूरा नहीं कर पा रहे, एक अधूरापन फील कर रहे हैं। और बहुत सारे व्यूअर्स आप चाहते हो कि आपको कमिटमेंट मिले, कुछ लोग चाह रहे हैं रीयूनियन हो, तो कहीं ना कहीं इस पर्सन का ध्यान आपकी ओर है। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आप कार्ड्स देख सकते हो, थोड़ा सा अवेयरनेस की भी एनर्जी है, आइसोलेशन की एनर्जी है, फाइटिंग की एनर्जी है। तो कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आप देख सकते हो फाइटिंग, आइसोलेशन, पॉलिटिक्स, अवेयरनेस। यहाँ पे कुछ ऐसे व्यूअर्स यहाँ पे हैं जो आप कार्मिक से भी डील कर रहे हो और आपको ट्रिगर मिल रहा है। तो कुछ व्यूअर्स आप अपने पार्टनर को अच्छी तरह समझ जाएं कि क्या वो आपके ट्रू लव हैं, ट्रू पार्टनर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगी फाइटिंग, पॉलिटिक्स, अवेयरनेस। तो मैं यहाँ कहना चाहूँगी एक तो आपको फाइटिंग से बचना है, थोड़ा सावधान रहना है, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके साथ टाइम पास भी हो रहा है और आपका मजाक भी बन रहा है। तो आप कार्ड्स देख लो, अवेयरनेस, पॉलिटिक्स एंड फाइटिंग, और आप शायद उनसे फाइट भी करते हो कि आपको जस्टिस चाहिए। तो देखिए आपको रोना नहीं है, आपको रोना नहीं है, क्योंकि जो आपका ट्रू लव है बाबू वही आपको मिलेगा, जो आपकी किस्मत में है वही मिलेगा। तो देखिए हो सकता है कि ये पर्सन आए भी और चले भी जाए। तो कुछ व्यूवर्स ध्यान से कार्ड देख लीजिए, खुद से फाइट मत कीजिए, कुछ डिसीजन लीजिए। यहाँ पे सबकी बात नहीं कर रही हूँ, कुछ व्यूवर्स आपकी बात कर रही हूँ। या फिर हो सकता है कि ये आपके सोलमेट भी हो या ट्विन भी हो, तो हो सकता है कि इस वक्त आप अवेकनिंग से गुजर रहे हो और उन्हें इस वक्त कुछ भी पता नहीं कि आप उनके कौन हो। लेकिन कुछ व्यूअर्स, मुझे यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, एस ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, तो कुछ व्यूअर्स अगर आपके पार्टनर के अलावे भी हो सकता है कि कोई आपके वर्क प्लेस पे हो या सोशल मीडिया पे हो, तो वहां पे हो सकता है कि आप किसी कार्मिक से डील कर रहे हो और completion, three of pentacles, ace of sword, तो कहीं ना कहीं कोई है जो आपको प्रपोज करना चाहता है, लेकिन हो सकता है कि वो आपका रियल सोलमेट हो या ट्विन हो, ये आप लोग जान सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ बहुत स्ट्रांग है पॉलिटिक्स, फाइटिंग और अवेयरनेस। तो बहुत व्यूअर्स आपको सावधान रहना है, अपनी एनर्जी को बैलेंस करना है और कौन आपका ट्रू लव है, कौन आपके सोलमेट हैं, ये आप अच्छे से समझ रहे हो। लेकिन हाँ, यहाँ पे वर्क प्लेस या सोशल मीडिया से कोई लोग है जो जुड़ा हुआ है, जो आपको प्यार ऑफर करना चाहते हैं, इवन कि वो मैरिज या फ्यूचर प्लानिंग को लेकर, क्योंकि उन्हें भी लगता है कि आपके बिना वो अधूरे हैं और आपको देखकर उन्हें बहुत से ख्याल आते हैं। तो यहाँ पे कंप्लीशन है, three of pentacle, ace of swords है। लेकिन ध्यान रखिए, जिनके भी ये आपकी एनर्जी लग रही है, आप अपने इंट्यूशन को फॉलो करें, ये किन के साथ हो रहा है। चिकनी चुपड़ी बातें करना, यूज करना और फाइट करना और आपको आंसू देकर चले जाना। देखिए आइसोलेशन, आपके आंखों में आंसू हो सकते हैं, या आपसे फाइट भी करते हैं, आप उनसे फाइट करते हैं, या खुद के साथ आप फाइट कर रहे हो, क्यों आपके साथ ऐसा हो रहा है, लेकिन अवेयरनेस की वाइब्रेशन है। तो थोड़ा व्यूअर जी अपना, अपने आप को बचाइए, ऐसी एनर्जी से निकलिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ व्यूअर्स हैं जो आप जगल कर रहे हो, आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपका सोलमेट है, कार्मिक है या आपका ट्विन है। तो यहाँ बहुत जरूरी है कि जगल वाली एनर्जी से निकलना है, स्ट्रांग डिसीजन लेना है, अपने इनर पीस से आपको जुड़ना है, ठीक है, अपने इनर पीस से आपको जुड़ना है, सही गलत की पहचान करनी है, नहीं तो जिंदगी पॉलिटिक्स, आइसोलेशन, फाइटिंग और कंपैरिजन घुटन में ही कटेगी। इसलिए यहाँ पे बाबू टू ऑफ पेंटिकल से निकलना है, अपनी इनर वॉइस, अपनी अंतर आत्मा की आपको सुननी है। आप ही सोचिए, कलेक्टिव रीडिंग में हमेशा प्यार ही आता है क्या? ठीक है, हर इंसान का नेचर एक जैसा नहीं होता। तो आज सच्चाई निकल कर आए कि सबके पार्टनर यहाँ पे स्ट्रांग ट्रू लव नहीं है, किसी के साथ पॉलिटिक्स भी हो रही है। अगर पॉलिटिक्स इस वक्त हो रही है, अगर आपके वो सोलमेट हैं, तो हो सकता है कि आपकी अवेकनिंग चल रही है, ठीक है। तो आपकी अगर अवेकनिंग चल रही है, आपके साथ धोखा और चीट हो रहा है, तो हो सकता है कि आपके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, ठीक है। ये अगर आपकी अवेकनिंग हो रही है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, तो ये चीज अभी इस वक्त आपके साथ हो रहा हो या आप किसी किसी की सच्चाई आई हो, ठीक है, ये भी हो रहा है। तो एक ट्रांसफॉर्मेशन जब होता है, अवेकनिंग होती है, तो एनर्जी में उतार चढ़ाव होते हैं, ठीक है। खुद से फाइट करना, घुटन की एनर्जी, सच्चाई जानना, किसी की सच्चाई सामने आना, पार्टनर किसी और के साथ है, ये सच्चाई आपको मालूम होना, या आपके पार्टनर का कोई वर्क प्लेस पर है, सोशल मीडिया पे है, ये भी आपको जानकारी हो, तो हो सकता है आप यहाँ सोचो कि आपके साथ पॉलिटिक्स हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, आपकी अवेकनिंग हो रही है, और द चैरियट, आपको सिंबल, साइन हर कुछ दिख रहे होंगे, ठीक है। बहुत सारे व्यूअर्स, अब अगर आप अवेकनिंग से गुजर रहे हो तो यहाँ पे बहुत सारे पार्टनर से रिलेटेड या guidance से रिलेटेड आपको सिंबल और साइन भी मिल रहे होंगे, सपने के थ्रू या फिर यूँ ही, या एंजल नंबर के थ्रू या कोई सॉन्ग के थ्रू, ठीक है। कहीं ना कहीं फेदर, बटरफ्लाई, बहुत सारी वाइब्रेशन आपको, या आप उसमें आप एक आता है ना वो पीला वाला जो एक बटरफ्लाई, हनी बी जैसा मधुमक्खी की तरह एक पीला, क्या उसे बोलते हैं, पीला पीला, इधर हम लोग हड्डा बोलते हैं, पता नहीं आप और क्या बोला जाता है मुझे नहीं पता, लेकिन वो देख रहे हो तो हार्ड वर्क को दर्शा रहा है। आपको बहुत सारे भवड़ा हुआ, बटरफ्लाई या हनी बी, बहुत सारे सिंबल आपको दिखाई देंगे। यहाँ पे आपका प्रोसेस चल रहा है ट्रांसफॉर्मेशन एंड अवेकनिंग का। अगर इस एनर्जी में आपके पार्टनर हैं और आपके साथ ऐसा हो रहा है और आपको किसी की जानकारी मिली कि आपके पार्टनर किसी और के साथ है वर्क प्लेस या सोशल मीडिया पे, तो बाबू एक ट्रांसफॉर्मेशन आपकी हो रही है, आपकी अवेकनिंग हो रही है, ठीक है। तो बी पॉजिटिव। अगर ये हैं भी आपके तो डिवाइनिंग टाइम होगा बाबू आपका। इस एनर्जी में एक डिवाइनिंग टाइम होगा, क्योंकि यहाँ आपको खुद को बदलना है, जगल वाली लाइफ से निकलना है और अपने इनर वॉइस से, अपने अंतर आत्मा से जुड़ना है, क्योंकि आपके साथ डिवाइन पावर है, ब्लेसिंग्स है और आपके साथ ब्रह्मांड की शक्ति है, दिव्य ऊर्जा है, दिव्य शक्ति है। तो आप अपने अंतर आत्मा से जुड़ेंगे तो बहुत सारी चीजें चेंज होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपके अंदर हो रहा है ट्रांसफॉर्मेशन और सिंबल, आपको बहुत सारे सिंबल भी दिखाई दे रहे हो। हम, मुझे यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपकी वाइब्रेशन है कि आप खुश नहीं दिखाई दे रहे हो। हो सकता है कि आपको लग रहा है सबकी रियूनियन हो रही है, सबकी बातचीत हो रही है, सबकी इच्छाएँ पूर्ण हो रही है। तो यस डियर, बहुत सारे व्यूअर्स की उनको रिजल्ट मिल रहा है, उनके अपने कर्मों का रिजल्ट मिल रहा है, ठीक है। बहुत सारे व्यूअर्स की रियूनियन हुई है और कमिटमेंट की भी बात होगी, लेकिन जिनकी नहीं हो रही है तो यहाँ पे उनकी अवेकनिंग हो रही है। अगर जिनके पार्टनर आपसे सिर्फ फाइट करते हैं, गेम खेलते हैं, आते हैं जाते हैं, फन करते हैं, मजा करते हैं और आपको आँसू देकर जाते हैं, तो यहाँ पे आपको अवेयर रहना, अवेयरनेस की एनर्जी आपके लिए सावधानी आई है, ठीक है। तो आपकी अवेकनिंग होएगी, एकदम सब कुछ चेंज होगा, क्योंकि आपका नॉलेज ज्ञान बढ़ रहा है। जैसे मैंने आपको इतना गाइड कर दिया, अब इतना गाइड करने के बाद आपने पहले नहीं जाना और आपने ये चीज सुना, तो ये भी एक अवेकनिंग है, ये भी एक ट्रांसफॉर्मेशन है, ये भी एक आप सीख रहे हो, ये भी एक नॉलेज है, ठीक है। तो ये पर्सन इस वक्त कुछ वर्ष आपके पार्टनर आपको आपके साथ रियूनियन में आना चाहते हैं, जिनके पार्टनर इस वक्त झूठ कर रहे हैं, पॉलिटिक्स कर रहे हैं, सिर्फ आपसे फाइट करते हैं, तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए, स्लोइंग डाउन की एनर्जी इस वक्त ये मैस्कुलाइन एनर्जी में है, लेकिन आएँगे वो जरूर, ठीक है, आएँगे तो वो जरूर।
लेकिन आपको खुद को बदलना है, कंपैरिजन नहीं करना है, क्योंकि कंपैरिजन की भी एनर्जी है। लेकिन इतना याद रखिए कि आपकी ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है तो चांसेस हैं कि आपकी ट्रांसफॉर्मेशन जब होगी तो आपके लाइफ में भी चेंजेस आएंगे और एक न्यू वर्थ भी होगी। आप बर्डन ना लें, ठीक है। एंजल्स कहना चाहते हैं आप बर्डन ना लें, हार्मनी क्रिएट करें। हार्मनी क्रिएट करना है आपको, ये आपके लिए वाइब्रेशन है बाबू। The sure भी है, the burden भी है, हार्मनी भी है। और आप देख सकते हो कार्ड्स रिवर्ट किए होएगी, <clears throat> आपका न्यू जन्म हो रहा है। <clears throat> Sorry बाबू, गला में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। ये कंपैरिजन, किसी से कंपैरिजन ना करें, आप यूनिक पर्सन हो। बर्डन कम कीजिए, रिवर्थ होगी, न्यू जन्म होगा, होगा तो जरूर होगा। हार्मनी क्रिएट कीजिए। अगर जिनके साथ पॉलिटिक्स हो रही है तो समझ जाइए कि आपको कुछ पता चला है तो आप खुद को बदलो, ठीक है। ये कुछ वर्ष आपके लिए है, लेकिन हाँ अवेयर रहना है, फाइटिंग नहीं करना है बाबू। प्यार होता है, देखिए इस वक्त आपको कुछ पता भी चला होगा कि आपके साथ गेम हो रहा है। एंजल्स क्या कह रहे हैं आपको, यूनिवर्स क्या कह रहे हैं, अवेयरनेस, सावधान रहना है। इस वक्त आपको घुटन सी एनर्जी में नहीं रहना है, आपको रोना नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर गेम भी हो रहा, अगर वो आपसे फाइट भी करे, अगर आप किसी की जानकारी भी मिली हो तो बिल्कुल सावधान रहना है। आपके अंदर जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, एक न्यू जन्म हो रहा है आपका, बहुत कुछ सीख रहे हो, जान रहे हो, इसलिए इस वक्त सब कुछ होगा। ये बंदा या बंदी फिर आएगा, आपसे मिलेगा या मिलेगी, लेकिन खुद को बदलना है, क्योंकि वो आपसे ज्यादा टाइम तक दूर नहीं रह सकता या नहीं रह सकती। तो यहाँ पे कुछ वर्ष आपके लिए स्ट्रॉन्ग guidance आया था, मैंने कह दिया। देखिए यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आ रहे हैं, पैशनेट है, चाहत है, ट्रैवल है, टाइम स्पेंड करना, घूमना फिरना, फन करना, और कुछ लोग की रियूनियन हो चुकी है। कुछ व्यूअर्स इस एनर्जी में आप लोग आ गए हो, ठीक है, रीयूनियन हो गई है और बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन होने वाली है। गुड न्यूज मिल चुका है या गुड न्यूज मिलने वाली है। कंप्लीशन, आपके पार्टनर आपसे जुड़ना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं। देखिए कुछ वर्ष आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पैशनेट एनर्जी है, लेकिन कुछ वर्ष आप अपने आप को खुली खुल कर जीना सीखिए। यहाँ पे आपके पार्टनर या आप यहाँ स्टक हो, निकलना चाहते हो, तो देखिए मजबूरी दोनों तरफ से होती है, ठीक है, इसलिए समझना है। देखिए स्लोइंग डाउन, तो कुछ आपके पार्टनर स्लो आ रहे हैं। क्यों स्लो आ रहे हैं? मैंने क्या बोला, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। और ये इन्होंने अगर आपके साथ गेम खेला है, फाइट किया, आपको आंसू दिया है, इस वक्त आपको एकदम इनर वॉइस से, इनर पीस से जुड़ना है, अवेयर रहना है, क्योंकि स्लोइंग डाउन वो बंदा या बंदी आएगा जरूर, ठीक है। सिर्फ अपना कर्म, अपना वर्क करें, बस इतना ही कहना चाहूंगी। अगर हेल्थ इशू है तो हेल्थ पे फोकस करें, लेकिन कंपैरिजन नहीं, क्योंकि यूनिवर्स एंजल्स भी चाह रहे हैं कि आप हार्मनी क्रिएट करें, इनर वॉइस से जुड़ें, घबराइए नहीं। और यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स जी आपकी रीयूनियन होने वाली है या फिर हो चुकी है, कंप्लीशन चाह रहे हैं आपके पार्टनर, ठीक है। देखिए सारे कार्ड रीयूनियन के चांसेस हैं, सक्सेस, ट्रैवल, पैशनेट चाहत, अट्रैक्शन, गुड न्यूज, एक नई शुरुआत हो रही है, ठीक है, ये एक नई शुरुआत हो रही है। बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन होने वाली है या हो चुकी है, कमेंट में जरूर लिखिएगा। और ये एनर्जी किनके जिनको मैंने गाइड कर दिया उस पर ज़्यादा फोकस करें। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा बाबू इनर वॉइस इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आत्मा और परमात्मा से बात करोगे बेटा तो सब कुछ मिल सकता है। ये दुनिया सच में कहा जाता है ना, मोह माया है। जब शरीर आत्मा मतलब होता है, देखो शरीर को दर्द पहुंचता है, ठीक है, आत्मा रोता है, तो घबराइए नहीं। जो परमात्मा है एक एक टाइम का लेखा जोखा लिखता है, एक सेकंड का भी इधर उधर नहीं होता, एक एक सेकंड, मिनट, घंटे, सेकंड का भी लेखा जोखा लिखता है, और उसी के अनुसार हमें जन्म और कर्म भोगने पड़ते हैं, ठीक है। तो आप प्योर सोल हो तो आप इस guidance को फॉलो कर सकते हो, समझ सकते हो। इतना मैंने क्यों गाइड किया है, <clears throat> क्योंकि आप किसी का कंपैरिजन नहीं कर सकते, क्योंकि यूनिक पर्सन हो। लेकिन आपको इस वक्त बर्डन कम करना है, हार्मनी क्रिएट करना है, आपका एक न्यू जन्म हो रहा है। ट्रांसफॉर्मेशन क्या है? नॉलेज, ज्ञान, अपने आप को बदलना, स्ट्रेस को पीछे छोड़ना, तो ये आपका न्यू जन्म हो रहा है, ठीक है। तो इतना याद रखिए, बर्डन मत लीजिए बाबू। और एक बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन हो रही है, एक्शन कॉल मैसेज आ रहा है, ट्रैवल हो रहा है, रीयूनियन, सेलिब्रेशन, एंजॉयमेंट और चाहत, प्यार, अट्रैक्शन बहुत है। कंप्लीशन चाहिए आपके पार्टनर को, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स मैं आपको गाइड करना चाहूंगी, be positive, be strong, be happy for this moment, this moment is your life. But यहाँ पे आप खुद को समझें और यहाँ पे हमेशा याद रहें, कोई भी इंसान आपको डायरेक्ट आकर कोई भी प्रपोजल देता है, कोई भी हो, ये कुछ के लिए guidance है, कोई भी अचानक से आकर कोई प्रपोजल देता है, पहले बिना जाने परखे आप उन्हें एक्सेप्ट ना करें। तो कई बार आप लोग बोलते हो इससे भी धोखा मिला, इससे भी धोखा मिला, इससे भी धोखा मिला, ठीक है। तो थोड़ा सा कोई भी आपको पर, चाहे सोशल मीडिया हो या पार्टी हो, फंक्शन हो, कहीं भी हो, पार्टी हो, फंक्शन हो या वर्क प्लेस पर हो या सोशल मीडिया पे हो या ट्रैवल के थ्रू हो, कहीं भी सोच समझ कर डिसीजन ले, बिना जाने परखे उनसे उनका नंबर ना ले, ना अपना नंबर दे। ये आज का टाइम जो चल रहा बाबू, इसलिए मैं आपको अवेयर कर देती हूँ कि अवेयरनेस की एनर्जी बहुत कुछ गाइड करता है। इसलिए पहले जाने परखे, चाहे वो मैरिज से रिलेटेड हो, कमिटमेंट से रिलेटेड हो, उनके लाइफ में क्या है नहीं है, बिना जांचे परखे कभी भी एक्शन मत लो।
सोचो, समझो, नहीं तो आपका मजाक आपका गेम भी बन सकता है, ठीक है। तो बी पॉजिटिव, बी स्ट्रांग, घबराइए नहीं। कंप्लीशन अपने अंदर भी ढूंढे, हार्मनी अपने अंदर भी ढूंढे, खुद से प्यार करो बाबू, लेकिन घुटन की एनर्जी से निकलो। बहुत सारे व्यूअर्स आप इस एनर्जी में हो, देख रहे हो, कहीं से निकलना चाहते हो लेकिन हो नहीं पा रहा। किसी तरह का आपके पार्टनर की तरफ से भी हो सकता है एक्शन नहीं हो पा रहा, जिस वजह से और आप बंधा हुआ फील कर रहे हो, ठीक है। तो देखिए बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है। कुछ व्यूअर्स स्लोइंग डाउन है आपके पार्टनर, फाइटिंग से बचना है और इस वक्त सबसे ज्यादा आपको अपने आप से जुड़ना है, ठीक है। सबसे ज्यादा आपको अपने आप से जुड़ना है, क्योंकि यूनिवर्स भी यही चाहते हैं। और देखो बाबू, हम लोग कौन हैं, हम लोग सिर्फ गाइड करने वाले हैं। इतने एनर्जीज में आप लोग के लिए guidance आ जाती है। ये समझिए कि आप लोग बहुत लकी हो कि इस चैनल पे आए हो और इस वीडियो पे आए हो। आज आपको समझ में नहीं आएगा, मैं कह रही हूँ ना, आज आपको हो सकता है आपको समझ में ना आए, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि आप खुद कहोगे कि दीदी ने ये बात बोली थी, शायद मैं उस वक्त दीदी की बात मान लेती तो लाइफ को चेंज कर लेती या कर लेता, ठीक है। तो इनर वॉइस की जरूर सुने और सोच समझ कर, चाहे वो मैरिज हो, कमिटमेंट हो या अदर पर्सन हो, बाबू अवेयर रहिएगा। जिंदगी है दोबारा नहीं मिलती है, अपना मजाक मत बनिएगा। सेल्फ लव और सेल्फ हीलिंग, खुद के रिस्पेक्ट कीजिए और अपने ऊपर ज्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि एक ट्रांसफॉर्मेशन बहुत सारे व्यूअर्स की हो रही है, आपके पार्टनर की भी हो रही होगी, लेकिन यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन भी है और बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन भी है। कॉल मैसेज है, एक्शन है, ट्रैवल है। जिनकी जो एनर्जी मैच हो रही बाबू कमेंट में लिखिएगा। जो guidance मिली है यूनिवर्स गॉड को भी ग्रैटिट्यूड शो कीजिएगा। ये मैं नहीं बोलती हूँ बाबू, ऊपर वाला मेरे को ऐसा बोलता है, क्योंकि हम लोग जब भी वीडियो बनाते हैं तो एंजल्स हम लोग के साथ होते हैं और उसी वाइब्रेशन से आपको आप तक बातें पहुंचाती हूँ, क्योंकि हम लोग का डिवाइन से कनेक्शन होता है तो डिवाइन ही गाइड करते हैं, ठीक है। तो ये दीदी की बात को सुन लो और लाइफ को चेंज करो, घुटन की एनर्जी से निकलो, ठीक है, और अपने आप को चेंज करो, है ना। तो ये है जी आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। God bless you and thank you.